हेलो दोस्तों, welcome back on my YouTube channel NCERT with Kamal. और आज के वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं शिक्षा क्या है। जी हाँ, शिक्षा के बारे में ये वीडियो है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं इस वीडियो के अंदर हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे शिक्षा का शाब्दिक अर्थ, शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा के गुण और शिक्षा का उद्देश्य। ये सभी कुछ हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे शिक्षा का शाब्दिक अर्थ। देखो, शिक्षा शब्द जो है वो संस्कृत भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान अर्जन, यानी कि ज्ञान प्राप्त करना। ठीक है, तो अगर कोई आपसे ये पूछे शिक्षा जो शब्द है वो कहाँ से आया है, तो वो संस्कृत भाषा का शब्द है और जिसका मतलब क्या होता है शिक्षा का, यानी ज्ञान प्राप्त करना। ठीक है, वहीं पे अगर हम शिक्षा को इंग्लिश में बात करें तो शिक्षा को इंग्लिश में एजुकेशन कहते हैं। और एजुकेशन जो है, जो एजुकेशन जो है वो लैटिन भाषा का शब्द है। एजुकेशन जो है वो किसका है, लैटिन भाषा का शब्द है, और जो किससे बना है, एजुकेटम से बना है। तो ध्यान रखना है, एजुकेशन शब्द किससे बना है, लैटिन भाषा से बना है, और कौन से शब्द से बना है, एजुकेटम से बना है, और जिसका मतलब क्या होता है, शिक्षण कार्य। ठीक है, शिक्षा के पर्पज से जो कार्य किया जाता है वो क्या होता है, शिक्षण कार्य होता है। ठीक है, तो दोनों मतलब समझ में आ गया आपको। ठीक है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे शिक्षा की परिभाषा की। देखो, शिक्षा की परिभाषा की बात करें तो क्या है यहाँ पे, शिक्षा क्या है, शिक्षा सीखने सिखाने की एक प्रक्रिया है। शिक्षा क्या है, एक सीखने सिखाने की एक प्रक्रिया है जो जीवन भर चलती रहती है। अब देखो शिक्षा का मतलब क्या है। देखो, जब कोई भी जीव पृथ्वी पे जन्म लेता है तो वो कहीं ना कहीं उसको कुछ शिक्षाएं अपने आप ही मिल जाती हैं, जैसे भूख लगना। ठीक है, भूख लगता है तो उसे खाना कैसे खाना है ये सब कुछ उसे शिक्षा किसी और से लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो मानव हो, चाहे वो मनुष्य हो। ठीक है, ये शिक्षा तो वो अपने अनुभव से प्राप्त कर लेता है, अपनी भूख को क्या कर लेता है, मिटा लेता है। लेकिन जानवर और मनुष्यों में शिक्षा में दोनों में क्या अंतर है? जानवर जो हैं उनका जो शरीर का जो विकास होता है वो क्या है, सिर्फ शारीरिक विकास होता है, यानी मस्तिष्क दिमाग का जो विकास होता है वो कम होता है। क्यों? क्योंकि उनको शिक्षा देने वाला और कोई नहीं है। वहीं पे अगर हम बात करें मनुष्य की, तो मनुष्य क्या है, मनुष्य का जो विकास होता है वो किस लेवल पे होता है, शारीरिक विकास भी होता है, शरीर के लेवल पर भी उसका विकास होता जाता है, और दूसरा वो शिक्षा के द्वारा, शिक्षा के द्वारा क्या करता है, अपने दिमाग को भी क्या करता है, उसका दिमाग का विकास होता जाता है। ठीक है, तो जब दिमाग का विकास होता है तो वो वही कहीं ना कहीं शिक्षा है। क्लियर? तो शिक्षा का मतलब ये है कि आपके मस्तिष्क का कितना ज़्यादा विकास हो रहा है वही शिक्षा है। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि जो किताबों में लिखा है वही शिक्षा है। ठीक है, जो आपकी सोच है, आपका नॉलेज जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा वही एजुकेशन है। क्लियर समझ में आ गई? तो शिक्षा क्या है, सीखने सिखाने की एक प्रक्रिया है जो जीवन भर चलती रहती है। वहीं पे अगर हम बात करें शिक्षा का आशय जीवन में चलने वाली ऐसी प्रक्रिया से है जो मनुष्य को अनुभव द्वारा प्राप्त होती है, ठीक है। जो भी शिक्षा आप जो देख रहे हो, ठीक है, जो भी आप शिक्षा प्राप्त करते हो वो क्या है, अनुभवों से बनी हुई है, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें शिक्षा किस तरीके से, अगर हम ऊपर को मुंह उठा के चलेंगे तो क्या है, आगे पत्थर आ सकता है, जिससे हम क्या हो सकते हैं, गिर सकते हैं। तो ये शिक्षा हमको क्या है, किसी ने दी है, ठीक है। तो ये किसको, कोई गिरा होगा तभी तो। तो शिक्षा का मतलब क्या है, अनुभवों से प्राप्त होती है शिक्षा, ठीक है। शिक्षा किससे बनती है, अनुभवों से। तो यह है शिक्षा का आशय जीवन में चलने वाली ऐसी प्रक्रिया से है जो मनुष्य को अनुभव द्वारा प्राप्त होती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे गांधी जी के अनुसार शिक्षा का क्या परिभाषा है शिक्षा की। तो शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक या मनुष्य के शरीर, शरीर का मस्तिष्क और आत्मा के सर्वांगीण एवं सर्वोत्तम विकास है। यानी मस्तिष्क और आत्मा, मस्तिष्क और मन, ठीक है, दिमाग, माइंड और आपका जो मन है वो दोनों का विकास कैसा होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, और शरीर का भी, ठीक है, शारीरिक रूप से भी क्या होना चाहिए, वो उसका विकास होना चाहिए। अगर ये तीनों तरीके से विकास हो गया तो इसी को हम क्या बोलेंगे, शिक्षा बोलेंगे। यानी अच्छा खाइए, अच्छा खाने की अगर आपको फ़र्क हो गई तो आप क्या है, एक शिक्षित माने जाओगे। अच्छा दिमाग में कोई अच्छी बातें अगर आप अंदर लेके आ रहे हो, ठीक है, तो भी आप क्या है, शिक्षित माने जाओगे। और आपके मन आपका कैसा है, शांत है बिल्कुल, ठीक है, जो हमेशा अच्छे विचारों को ग्रहण करता है, तो उसको भी हम क्या बोलेंगे, शिक्षा बोलेंगे। समझ में आ गया शिक्षा क्या है महात्मा गांधी जी के अनुसार। वहीं पे अगर हम बात करें अरस्तु के अनुसार शिक्षा की क्या परिभाषा है, तो शिक्षा का अर्थ है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण करना। यानी कि शरीर तो स्वस्थ जानवरों का भी रहता है, लेकिन उसमें क्या है, स्वस्थ मन का निर्माण नहीं हो पाता, ठीक है, थोड़े से हिंसक होते हैं जानवर। वहीं तो शिक्षा का अगर हम मनुष्य के लिए बात करें तो शिक्षा का अर्थ क्या है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण होना जरूरी है, ठीक है। स्वस्थ मन का ये है कि किसी के बारे में, दूसरों के बारे में बुराई ना सोचे, अच्छा सोचे हमेशा। तो इस तरीके का अगर इंसान का एक बिहेवियर अगर तैयार हो जाता है तो उसी को हम क्या बोलेंगे, शिक्षित इंसान बोलेंगे, यानी शिक्षा बोलेंगे। समझ में आ गई बात आपको, ठीक है। अगर हम शिक्षा की प्रकृति की बात करें तो क्या है, शिक्षा जीवन भर चलने वाली एक सतत प्रक्रिया। शिक्षा ऐसा नहीं कि हम स्कूल में ही शिक्षा लेते हैं, हम हमेशा जब से हमारा जीवन शुरू होगा और जब तक हम, ठीक है, मृत्यु को प्राप्त नहीं कर लेते, जब तक हम हमेशा शिक्षाएं प्राप्त करते रहते हैं, यानी कि सीख, सीख है कहीं ना कहीं शिक्षा है, ठीक है। दूसरा, यह प्रक्रिया बालकों के आंतरिक गुणों का क्या करती है, विकास करती है। शिक्षा क्या करती है, जो भी बालक जन्म लेता है उसके आंतरिक गुण कैसे हैं, ठीक है, उनको क्या है, जिसके जो टैलेंट होता है उसको बाहर निकाल के लाती है।
तीसरा, यह सामाजिक विकास की एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जिससे शिक्षक, समाज और पाठ्यक्रम और विद्यार्थी शामिल होते हैं। कहने का मतलब यह है कि समाज में किस तरीके से रहना है, क्या करना है, ये सब कुछ किसके अंतर्गत आता है, शिक्षा के अंतर्गत आता है, ये उसके गुण हैं। तो I hope आप लोग को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।